देशपर में दिपावली की धूम हैं, बाजार सच चुके हैं और सभी अपने घर में लक्षमी जी और कुबेट जी की पूजा के लिए तैयार हैं। क्या आप जानते हैं इस दोरान पूजा के समय आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जिसे आपके घर में धन्धाने की कमी नहीं होगी या कहें कि साल भर आपके घर में सुकसम्रिधी बनी रहीगी ये पूरी जानकारी आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। आपको आपको इस वीडियो में दिखाते हैं। मा लक्ष्मी की पूजन शामगरी जो है मा लक्ष्मी की जो पूजा होती है गनेश जी के साथ तो पूजन सामगरी में तो पूजन में रोली मोली पान स्पड़ी जने उत्यादी तो हैं ही लेकिन विशेश रूप से मा लक्ष्मी के पूजन में धनिया, हल्दी, गोमतीचक, तोड़ी, कमलगठा और हल्दी का गांठ, कंगनी ये सब होना आवस्यक होता है। तो चलिए अब ये जानते हैं कि लक्ष्मी जी और कुबेट जी की पूजा के दौरान आप क्या एक खास उपाई कर सकती हैं। इसके बारे में भी जोतिशाचारे ने हमें क्या बताया। चलिए आपको सुनाते हैं। अब ये जान लीजे कि लक्ष्मी जी और कुबेट जी की पूजा के दौरान आपको क्या एक खास काम करना है। जिससे आपके घर में सुकसम्रिधी बनी रही साथ ही पूरे साल पर आपके घर में धन धानने की कमी ना हो। इसके लिए जोतिशाचारे ने क्या उपाय बताया है चलिए अब ये जानते हैं। से निवेदन करें कि हमारे घर की जो नकारात्म कुर्जा है यानि हमारे घर की जो दरिदता है हमारे घर में जो कमी है वहां मा लक्ष्मी आपकी क्रपा से हमारा पूरा हो जाए। हमारे घर में धनधान की सम्रद्धि हो ऐसा मंत्र बोल करके वह पोटली बान है और बान करके मा लक्ष्मी के समक्ष रखते हैं ये विशेश पुजा का माद्ध। आपको ये वीडियो कैसे लगी हमें कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं और ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहें लोकलिटी